यूपी के सत्रह लाख मदरसा छात्रों को बड़ी राहत मिली है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के 22 मार्च को दिए आदेश पर रोक लगा दी है। हाई कोर्ट ने अपने आदेश में UP board of Madrasa education act 2004 को असंवैधानिक बताया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का ये कहना कि मदरसा बोर्ड संविधान के धर्मनिरपेक्ष सिद्धांत का उल्लंघन करता है, ये ठीक नहीं है। पीएम मोदी को लेकर टीएमसी नेता के बिगड़े बोल। दरअसल पश्चिम बंगाल की सत्ताधारी तृणमूल कांग्रेस के नेता पीयूष पांडा इसका ताज़ा उदाहरण है, जिन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जाति को लेकर बेहद विवादित बयान दिया है। इसमें वह कथित रूप से सुनते हुए नजर आ रहे हैं कि एक तेली का बेटा राम मंदिर का उद्घाटन और पूजा कैसे कर सकते हैं। बीजेपी विधायक और पश्चिम बंगाल विधानसभा में विपक्ष के नेता शुभेंदु अधिकारी ने टीएमसी नेता पांडा का यह वीडियो शेयर करते हुए चुनाव आयोग से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर की गई विवादास्पद टिप्पणी पर संज्ञान लेने का आग्रह किया है और उनके खिलाफ उचित कार्रवाई करने की मांग की है। बर्ड फ्लू बन सकती है अगली महामारी, वैज्ञानिकों ने किया अलर्ट, कोरोना से सौ गुना ज़्यादा है खतरनाक। गौरतलब है कि इन दिनों H five N one avian flu virus का खतरा अमेरिका में तेजी से फैल रहा है। किसी इंसान में H five N one avian flu का मामला मिलने के बाद वैज्ञानिकों ने इसे दुनिया के लिए बड़ी चिंता बताया है। यदि यह वायरस इंसान से इंसान में फैलता है तो यह कोरोना से भी बड़ा खतरा बन सकता है। यूपी में बीजेपी के मिशन 80 को लग सकता है झटका, सर्वे में आए चौंकाने वाले आंकड़े। यूपी में पक्ष विपक्ष दोनों तरफ से जीत के दावे किए जा रहे हैं। इसी बीच लोकसभा चुनाव को लेकर टाइम्स नाउ का ईटीजी रिसर्च सर्वे सामने आया है, जिसमें चौंकाने वाला दावा किया गया है। इस सर्वे की माने तो यूपी में बीजेपी के मिशन 80 को झटका लग सकता है। बावजूद इसके एनडीए सबसे मजबूत पार्टी बनकर उभरेगी, वहीं विपक्ष की हालत काफी खराब दिख रही है। आरबीआई ने वित्त वर्ष 2025 की पहली मौद्रिक नीति बैठक में यूपीआई को लेकर एक बड़ा ऐलान किया है। आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा है कि जल्द ही यूपीआई के जरिए कैश जमा करने के लिए मशीन का इस्तेमाल कर सकेंगे। शक्तिकांत दास ने कहा कि इस सर्विस से लोगों को बड़ी सहूलियत मिलेगी, कैश जमा करने के लिए बैंक जाना नहीं पड़ेगा। साथ ही अगर आपसे बैंक दूर है तो आप यूपीआई के जरिए कैश जमा कर सकेंगे। अगर यूपीआई से कैश डिपॉजिट की सुविधा आती है तो आपको जेब में कार्ड रखने की समस्या से आज़ादी मिल सकती है। इससे एटीएम कार्ड रखने, खोने या बनवाने की समस्या भी दूर हो जाएगी। हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में बृहस्पतिवार को 5.3 तीव्रता का भूकंप आया। उत्तर भारत के कई हिस्सों में इसके झटके महसूस किए गए। राष्ट्रीय भूकंप विज्ञान केंद्र ने बताया कि भूकंप का झटका रात नौ बजकर चौंतीस मिनट पर महसूस किया गया। उसने कहा कि चंडीगढ़ के साथ ही पंजाब और हरियाणा के विभिन्न हिस्सों में भी कुछ सेकंड तक हल्के झटके महसूस किए गए। दिल्ली एक बार फिर से दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी बनकर उभरी है। साथ ही पाक के बाद भारत की हवा भी जहरीली हो गई है। दरअसल दिल्ली एक बार फिर से दुनिया की सबसे प्रदूषित कैपिटल सिटी यानी राजधानी बन गई है। एक नई रिपोर्ट के अनुसार बिहार का बेगूसराय दुनिया के सबसे प्रदूषित महानगरीय क्षेत्र के रूप में उभरा है, जबकि दिल्ली सबसे खराब वायु गुणवत्ता वाली राजधानी बन गई है। यह जानना जरूरी है कि 2018 से लगातार चार बार दिल्ली दुनिया की सबसे प्रदूषित कैपिटल सिटी है।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एक इंटरव्यू में आतंक फैलाने वाले पाकिस्तान को सीधा और सख्त संदेश दिया है। पड़ोसी देश द्वारा फैलाए जा रहे आतंकवाद से जुड़े एक सवाल के जवाब में राजनाथ सिंह ने कहा कि यदि आतंकवादी पाकिस्तान भागता है तो उसे वहीं घुसकर मारेंगे। उन्होंने आगे कहा कि यदि कोई भी आतंकवादी भारत में शांति को बाधित करने का प्रयास करेगा तो उसे मुंहतोड़ जवाब भी दिया जाएगा। कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव के लिए अपना घोषणा पत्र जारी किया है। पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने कांग्रेस मुख्यालय में घोषणा पत्र जारी किया, जिसमें पाँच न्याय और पच्चीस गारंटी की बात की गई है। कांग्रेस के अनुसार पार्टी का घोषणा पत्र पार्टी के पाँच न्याय, हिस्सेदारी न्याय, किसान न्याय, नारी न्याय, श्रमिक न्याय और युवा न्याय पर आधारित है। प्राइवेट नौकरी करने वालों के लिए सरकार ने एक योजना चलाई है, जिसमें प्राइवेट नौकरी करने वाले भी पेंशन का लाभ ले सकते हैं। इस योजना का नाम नेशनल पेंशन स्कीम यानी एनपीएस है। ये सरकार की कंट्रीब्यूटरी स्कीम है, जिसके तहत आप अपनी रिटायरमेंट प्लानिंग कर सकते हैं। इस योजना को पहले सरकारी कर्मचारियों के लिए बनाया गया था, लेकिन बाद में सभी लोगों को इसका लाभ दिया गया। यानी अब कोई भी इस योजना में निवेश कर सकता है और और बुढ़ापे में अपनी पेंशन का लाभ ले सकता है। दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी सिंह की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। बीजेपी ज्वाइन न करने पर धमकी मिलने के आरोप पर चुनाव आयोग ने संज्ञान लिया है। इससे पहले बीजेपी ने भी आतिशी को नोटिस भेजा था और पूछा था कि किसकी तरफ़ से पार्टी में आने का ऑफ़र मिला है, उसका खुलासा किया जाना चाहिए। बता दें कि तीन दिन पहले आतिशी सिंह ने बीजेपी ज्वाइन करने का ऑफ़र मिलने का आरोप लगाया था। आतिशी का कहना था कि आतिशी ने कहा कि उन्हें बीजेपी में शामिल होने का ऑफ़र मिला और धमकी भी मिली है। उन्होंने दावा किया कि अगले दो दिन में आपके चार नेताओं की गिरफ्तारी होने वाली है। आतिशी के मुताबिक उनके बाद सौरभ भारद्वाज को गिरफ़्तार किया जाएगा, फिर दुर्गेश पाठक और राघव चड्ढा भी अरेस्ट होंगे। माफिया मुख्तार अंसारी की मौत के पाँच घंटे बाद बांदा जेल के वरिष्ठ अधीक्षक को हत्या की धमकी दी गई। यह कॉल देहरादून के एसटीडी कोड वाले लैंडलाइन नंबर से की गई है। चौदह सेकेंड की कॉल में उन्हें गाली देते हुए कहा कि अब तुझे ठोकना है, बच सके तो बच। वरिष्ठ जेल अधीक्षक वीरेश राज शर्मा ने शहर कोतवाली में अज्ञात धमकी देने वाले पर रिपोर्ट दर्ज कराई है। धमकी की सूचना से जेल और पुलिस महकमे में हड़कंप मचा है। वीरेश शर्मा की सुरक्षा भी बढ़ा दी गई है। चीन द्वारा अरुणाचल प्रदेश की तीस जगहों का नाम बदले जाने से भारत भड़क गया है और विदेश मंत्रालय के आधिकारिक प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने करारा जवाब भी दिया है कि चीन की इस तरह की हरकतें बर्दाश्त नहीं की जाएँगी। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने कहा कि चीन बेबुनियाद दावे न करे, बार बार एक ही बात दोहराने, इस तरह नाम बदलने से कुछ नहीं होने वाला। अरुणाचल में भारत का कानून, नियम और योजनाएँ चलती हैं और चलती रहेंगी। शिक्षक ने बच्ची को फूल लेने के लिए किया मजबूर तो माना जाएगा यौन उत्पीड़न, सुप्रीम कोर्ट की सख्त टिप्पणी। दरअसल शीर्ष अदालत ने फैसला सुनाया कि लड़कों के स्कूल वाले एक शिक्षक द्वारा एक नाबालिग छात्रा को फूल भेंट करना और उसे दूसरों के सामने लेने के लिए दबाव डालना यौन अपराधों से बच्चों के संरक्षण अधिनियम के तहत यौन उत्पीड़न है। हालाँकि अदालत ने आरोपी शिक्षक की प्रतिष्ठा को देखते हुए सबूतों की सख्त जाँच की आवश्यकता पर ज़ोर दिया।
शीर्ष अदालत ने शिक्षक के खिलाफ व्यक्तिगत शिकायतों को निपटाने के लिए लड़की को मोहरे के रूप में इस्तेमाल किए जाने की संभावना के बारे में चिंता जताई है। दरअसल कोर्ट ने पाया कि बच्ची के रिश्तेदारों से जुड़ा कोई मामला हो सकता है। नई पीढ़ी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का हुआ सफल परीक्षण, रक्षा मंत्री ने डीआरडीओ और एसएफसी को दी बधाई। सामरिक बल कमान ने डीआरडीओ के साथ मिलकर बुधवार शाम सात बजे उड़ीसा के तट पर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से नई पीढ़ी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का सफल उड़ान परीक्षण किया है। इस लॉन्च के मौके पर chief of defence staff general Anil Chauhan, strategic forces command के प्रमुख चीफ और डीआरडीओ और भारतीय सेना के वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सफल परीक्षण के लिए डीआरडीओ, एसएफसी और सशस्त्र बलों को बधाई दी है। कांग्रेस प्रवक्ता गौरव वल्लभ ने बृहस्पतिवार को पार्टी के सभी पदों और सदस्यता से यह कहते हुए इस्तीफा दे दिया कि वह सनातन विरोधी नारे नहीं लगा सकते तथा वेल्थ क्रिएटर्स को गाली भी नहीं दे सकते। वल्लभ ने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को लिखा त्यागपत्र सोशल मीडिया मंच एक्स पर साझा किया। उन्होंने कहा कि पार्टी जिस तरह से दिशाहीन होकर आगे बढ़ रही है, उसे देखते हुए वह खुद को सहज महसूस नहीं कर पा रहे थे। वल्लभ कई महीनों से पार्टी की ओर से टेलीविजन कार्यक्रमों में शामिल नहीं हो रहे थे और लंबे समय से उनकी कोई प्रेस वार्ता भी नहीं हुई थी। गौरव के इस्तीफे पर कांग्रेस के पूर्व नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने भी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने लिखा, सच्चा सनातनी कांग्रेस में नहीं रह सकता। रणदीप सिंह सुरजेवाला को हेमा मालिनी ने दिया करारा जवाब, कहा उन्हें पीएम मोदी से सीखना चाहिए। दरअसल कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला के बयान पर बीजेपी सांसद हेमा मालिनी ने भी प्रतिक्रिया दी है। उत्तर प्रदेश की मथुरा लोकसभा सीट से बीजेपी प्रत्याशी ने नामांकन से पहले कहा कि वह केवल लोकप्रिय लोगों को निशाना बनाते हैं, क्योंकि अलोकप्रिय लोगों को निशाना बनाने से उन्हें कोई फायदा नहीं होगा। मालिनी ने कहा, उन्हें महिलाओं का सम्मान करना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सीखना चाहिए। मैं यहाँ अपना नामांकन दाखिल करने आई हूँ और इस खुशी के मौके पर मैं किसी और ने क्या कहा इस बारे में बात नहीं करना चाहती। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार सुबह ओखा और बेट द्वारका को जोड़ने वाले सुदर्शन सेतु का लोकार्पण किया। सुबह बेट द्वारका मंदिर में भगवान श्री कृष्ण की पूजा अर्चना करने के बाद सुबह आठ बजकर पच्चीस मिनट पर सुदर्शन सेतु का भी लोकार्पण किया। प्रधानमंत्री यहां से द्वारका तक रोड शो करने के बाद द्वारका में जगत मंदिर पहुंचे। यहां द्वारकाधीश का दर्शन करने के बाद दिन के साढ़े बारह बजे सभा को संबोधित किया। इसी स्थल से प्रधानमंत्री देवभूमि द्वारका, जामनगर और पोरबंदर जिले के चार हजार करोड़ रुपए से अधिक के ग्यारह विकास प्रकल्पों का लोकार्पण और भूमि पूजन भी किया है। सीरिया में ईरानी दूतावास पर हमले को लेकर ईरान ने इजराइल को मुकदमे की धमकी दी है। दरअसल ईरान के कानूनी मामलों के उपाध्यक्ष मोहम्मद देहकान ने कहा कि देश से सीरिया में ईरानी वाणिज्य दूतावास पर घातक हमले के लिए इजराइल के खिलाफ मुकदमा दायर करेगा। देहकान ने बुधवार को तेहरान में कैबिनेट बैठक के मौके पर पत्रकारों को संबोधित करते हुए ये टिप्पणी की है। उन्होंने सीरिया की राजधानी दमिश्क में वाणिज्य दूतावास की इमारत को नष्ट करने वाले मिसाइल हमले के लिए इजराइल के खिलाफ ईरान के कानूनी उपायों के बारे में विस्तार से बताया। इस हमले में कम से कम चौदह मौतें हुई हैं।
समाचार एजेंसी सिन्हुआ ने अर्ध आधिकारिक समाचार एजेंसी फार्स के हवाले से बताया कि देहकान ने कहा कि इजरायली हमले ने अंतर्राष्ट्रीय कानून का उल्लंघन किया है। ईरान वर्तमान में कानूनी आकलन कर रहा है और जल्द ही अपने कानूनी निर्णयों के बारे में जानकारी प्रदान करेगा। यूपी के सत्रह लाख मदरसा छात्रों को बड़ी राहत मिली है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के 22 मार्च को दिए आदेश पर रोक लगा दी है। हाई कोर्ट ने अपने आदेश में UP board of Madrasa education act 2004 को असंवैधानिक बताया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का ये कहना कि मदरसा बोर्ड संविधान के धर्मनिरपेक्ष सिद्धांत का उल्लंघन करता है, ये ठीक नहीं है। पीएम मोदी को लेकर टीएमसी नेता के बिगड़े बोल। दरअसल पश्चिम बंगाल की सत्ताधारी तृणमूल कांग्रेस के नेता।